जी welcome to CodeHelp. तो आप पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर 12 पर और ये हमारी HTML सीरीज का लास्ट लेक्चर होने वाला है। अभी तक हमने बहुत सारे टैग्स को यूज़ किया, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाए, HTML में अब हम कंफर्टेबल हो चुके हैं। बट एक चीज़ है जो हमने अभी तक कंप्लीट नहीं की, जो अब तक पेंडिंग है, वो ये है कि हमने जितना भी अब तक कोड देखा वो वो कुछ इस प्रकार था कि भाई यहाँ पर HTML tag है और यहाँ पर तुमने इसको क्लोज कर दिया, ठीक है। इसके अंदर दो प्रकार के टैग्स थे। यहाँ पर भैया आपने बताया था कि एक हेड का टैग अवेलेबल है और यहाँ पर आपने बताया था कि एक बॉडी का टैग अवेलेबल है, ठीक है। तो हमने जितना भी अभी तक कोड किया वो सारा का सारा कोड हमने कहाँ पर किया, वो सारा का सारा कोड हमने इस बॉडी वाले पार्ट के अंदर किया। हमने जितने भी टैग्स अटैच किए, टेबल क्रिएट किया, फॉर्म क्रिएट किया, बहुत भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें करी, वो सारी की सारी हमने यहाँ पर कोड की है। हमने एक ही भी बार भी अब तक हेड वाले टैग को एक्सप्लोर नहीं किया, इसके बारे में बात नहीं की, इसके अंदर जो बॉयलर प्लेट कोड जनरेट होता है उसके बारे में भी अब तक डिस्कशन नहीं किया। तो फटाफट से इसको कंप्लीट करते हैं। favicon के बारे में पढ़ते हैं, Title के बारे में पढ़ते हैं, स्टाइल शीट के बारे में पढ़ते हैं, स्क्रिप्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, meta tags के बारे में पढ़ते हैं और फिर हमारी HTML कंप्लीट करके नेक्स्ट क्लास से हम CSS को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमें जाननी है यहाँ पर HEad tag के बारे में, वो क्या है कि भाई HEad tag एक ऐसा टैग है जहाँ पे आपने जो भी डेटा इंसर्ट किया हुआ है, जो भी इसके अंदर आप टैग्स देख पा रहे हैं, जो भी एलिमेंट्स देख पा रहे हैं, जो भी कंटेंट आप इसके अंदर देख पा रहे हैं, वो आपको विजिबल नहीं होता आपके वेब पेज पर। आप जब भी कोई वेबसाइट ओपन करते हैं, लेट्स से आपने codehelp की वेबसाइट ओपन कर ली, तो आपको वहां पर HEad tag का डेटा नहीं दिख रहा है। आपको वहां पर कौन सा डेटा दिख रहा है, जो आपने बॉडी टैग के अंदर इंसर्ट किया हुआ है। तो जो भी डेटा आपका बॉडी एलिमेंट के अंदर होगा वो आपको विजिबल होगा आपके वेबसाइट पर। HEad tag के अंदर जो डेटा है वो विजिबल नहीं होगा। यहाँ पर जनरली किस किस प्रकार का आप डेटा डालते हैं, आप यहाँ पर generally SEO related data insert कर रहे होते हैं। अब सवाल आपके मन में आता है कि SEO क्या होता है, चलते हैं वहां पर भी जाएंगे SEO के ऊपर कि SEO क्या चीज़ है। और उससे पहले फटाफट हम लेक्चर 12 का फोल्डर क्रिएट करते हैं और वहां पर एक बॉयलर प्लेट कोड जनरेट करते हैं। तो हमने कहा कि एक लेक्चर 12 का फोल्डर क्रिएट करो, ठीक है जी, कर दिया। और मैंने कहा यहाँ पर फटाफट से एक नई फाइल बनाओ जिसका नाम हमने रख दिया index dot H T M L, ठीक है। यहाँ पे हमने एमेट का यूज़ करते हुए एक्सक्लेमेशन मार्क का टैब हिट करना, टैब हिट कर लो, एंटर हिट करना, एंटर हिट कर लो, आपका ये बॉयलर प्लेट कोड जनरेट हो गया। ये बात समझ में आती है भैया। हमने इस इन लाइंस के बारे में अब तक एक बार बात नहीं करी, आप हर एक लाइन का मतलब समझा रहे डिटेल, डिटेल में। मैंने कहा ठीक है समझा देंगे, कोई इशू नहीं है। अभी हमने बात की HEad tag के बारे में कि यहाँ पर जो भी डेटा आपको दिख रहा है, U T F eight character set use किया है, इंटरनेट एक्सप्लोरर के साथ कुछ कंपैटिबिलिटी के बारे में बात की गई है, कुछ व्यू पोर्ट के साइज और जूम के बारे में बात की गई है, Title के बारे में बात की गई है, एक एक करके सबको समझेंगे, ठीक है। अभी के लिए मैंने क्या कहा कि ऐसा करता हूँ, मैं यहाँ पे एक हेडिंग इंसर्ट कर देता हूँ, वहाँ लिख देता हूँ जी welcome to CodeHelp, और ऐसा करते हैं एक बटन मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो मैंने बोला एक बटन क्रिएट कर दो, उसके अंदर मैंने लिख दिया जी सबमिट, ऐसा कुछ कुछ लिख दिया मैंने, ठीक है। अगर फटाफट से इसको एक बार गो लाइव किया जाए तो दिखने में कैसा होगा पर समझ लेते हैं।
तो वह यूआई पे ये ऐसा कुछ दिख रहा है कि welcome to CodeHelp लिखा हुआ है और सबमिट लिखा हुआ है, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। इस पर कुछ क्लिक करो तो कुछ हो नहीं रहा है अभी के लिए, हमने कोई लॉजिक ऐड नहीं किया ना इसके ऊपर अभी, तो ठीक है, इतनी बात समझ में आती है। अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ पर Title के अंदर डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है। डॉक्यूमेंट Title का मतलब क्या है? मैंने कहा जाओ फटाफट अपने क्रोम पर, अपने ब्राउज़र पर, तुम्हें यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट लिखा हुआ दिख रहा है, ये डॉक्यूमेंट यहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसको लेट से मैं चेंज करना चाहूँ और मैंने बोला कि आज ही क्लास में पढ़ेंगे favicon के बारे में, meta tag के बारे में, Title के बारे में, एक्सेट्रा, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो हमने आपको कहा अगर मैंने यहाँ पे Title के अंदर ये कुछ डेटा डाल दिया टेक्स्ट वाला, तो यहाँ पर भी ये अपडेट हो जाएगा। तो जो भी डेटा आप टेक्स्ट के अंदर, आप Title के अंदर यहाँ पर इंसर्ट कर रहे हैं, वो डेटा आपको यहाँ पर विजुअली रिफ्लेक्ट हो रहा होगा। तो यहाँ पर इसका मतलब Title में होम CodeHelp लिखा होगा, यहाँ पर Title में स्टडी नोशन फाइनल लिखा होगा, यहाँ पर Title में स्टडी नोशन प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन लिखा होगा, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। अब बात करते हैं favicon के बारे में। ध्यान से अगर देखोगे तो तुम्हें ये कुछ आइकन दिख रहा है, यहाँ पर कुछ आइकन दिख रहा है, यहाँ पर कुछ आइकन दिख रहा है, तो ये favicon कहलाते हैं। तो लेट्स से मुझे भी यहाँ पर एक favicon ऐड करना है, मैंने अभी तक कोई favicon ऐड नहीं किया, तो ऐड करना सीखते हैं कैसे favicon ऐड कर सकते हैं। तो मैंने कहा कि मैं link tag का यूज़ कर सकता हूँ, लिंक के अंदर favicon ये रहा, और मुझे क्या करना है, I have to make sure कि जो भी इमेज मैं ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है, उस इमेज को रूट डायरेक्टरी के अंडर मुझे रखना है। यहाँ पे रूट डायरेक्टरी क्या है, लेक्चर 12 है, तो जो भी इमेज मुझे रखनी है मैंने वो इमेज उठाई और इस डायरेक्टरी के अंदर इंसर्ट कर दी, ठीक है। तो मुझे बस यहाँ पे एच रेफ के अंदर पाथ बताना है अपनी इमेज का और मेरा favicon ऐड हो जाएगा। तो अगर मैं अब जाके देखूं तो link tag के द्वारा मैंने इस लोगो को, codehelp के लोगो को मैंने favicon में चेंज कर दिया। देखो पहले यहाँ पे favicon नहीं था, अगर मैं इस लाइन को हटा दूं अभी दोबारा से तो तुम देखोगे कि यहाँ पर favicon नहीं है, हट गया, ठीक है। और अगर तुम्हें अभी वापस ये लाइन लगा दी जाए तो तुम देख रहे हो कि यहाँ पर ये favicon आ गया, ठीक है। तो अब तुम्हें Title ऐड करना आ चुका है, तुम्हें favicon ऐड करना आ चुका है, दो चीज़ें तुम सीख चुकी हो, ठीक है। अब मैंने कहा कि चलो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, हम स्टाइल शीट्स के बारे में बात करते हैं। अभी कल से हम नेक्स्ट क्लास से हम CSS स्टार्ट कर देंगे, वहाँ पे हम पढ़ेंगे स्टाइल शीट क्या होता है, css क्या होता है। पर अभी के लिए ये मान के चलो कि जो भी तुम HTML में चीज़ें ऐड करते हो डॉक्यूमेंट के अंदर, उनकी स्टाइलिंग करना, उनके अपीयरेंस में चेंजेस करना css के द्वारा पॉसिबल होता है। तो मैंने यहाँ पर क्या बोल दिया कि एक ना फाइल बनाते हैं, एक फाइल बनाते हैं, उसका नाम रखते हैं स्टाइल डॉट सी एस एस। मैंने कहा ठीक है, और इस फाइल के अंदर मैंने बोला कि एच वन को कैसे स्टाइल करना चाहता हूँ मैं। एच वन को मैंने बोला कि एच वन का ऐसा करो आप, कलर जो है ना एच वन का, कलर जो है एच वन का वो एक्वा कर दो। अच्छा ठीक है, तो इसका मतलब ये है भैया कि जो मैंने एच वन यूज़ किया हुआ है उसके अंदर वेलकम टू CodeHelp जो लिखा हुआ उसका कलर एक्वा हो जाएगा। मैंने कहा हाँ बिल्कुल हो जाएगा, चेक करो। नहीं हुआ भैया, तो ब्लैक कलर का है। मैंने कहा क्योंकि लिंक नहीं करी ना तुमने, जो ये CSS फाइल बनाई है स्टाइल डॉट सी एस एस और तुम्हारी जो HTML फाइल है इंडेक्स डॉट HTML, इनको आपस में लिंक करना पड़ता है। अब लिंक कैसे करते हैं, मैंने कहा देखो ऐसे करते हैं। तो हमने कहा हमने कहा कि यहाँ पर ऐसा करो, link tag का यूज़ करो और css को लिंक कर लो। अब चेक करो फटाफट, तुमने स्टाइल डॉट css को लिंक कर दिया, चेक करो यूआई पे क्या कलर एक्वा हुआ, बिल्कुल हो गया। तो जो कलर पहले ब्लैक था अब वो कलर एक्वा हो गया। कलर बहुत गंदा आया तो कोई और कलर चूज़ कर लेते हैं, कोई और कलर चूज़ कर लेते हैं। ऐसा करते हैं ग्रीन ले लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो चेक करते हैं क्या ग्रीन हुआ, हाँ ठीक है, बिल्कुल ग्रीन हो गया, ठीक है। तो हमने जस्ट अभी देखा कैसे हम HEad tag के अंदर external CSS फाइल को लिंक कर सकते हैं। हमने CSS फाइल को लिंक करना सीख लिया। लेट्स से मेरे पास कोई JavaScript भी है, कोई JavaScript की फाइल भी है, तो मैंने बोला कि लेट्स से यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट जे एस करके एक फाइल है, इसके अंदर लेट से कुछ कोड रख दिया मैंने। तो मैंने कहा कि यहाँ पर फटाफट से मैं अपना कोड ऐड कर लेता हूँ। अभी के लिए मैं बस कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। आगे जाके हम आपको बताएंगे, आगे जाके हम आपको बताएंगे आ, कि कैसे आप JavaScript में कोड कर सकते हैं, कैसे हर एक चीज़ का मतलब क्या है, वो सारी चीज़ आपको आगे जाके बताएंगे। अभी के लिए अज्यूम कर लो कि ये करता, ये काम क्या करता होगा ये कोड, ठीक है। तो मैंने लिख दिया जी यहाँ पर जैसे ही आपका सारा का सारा कंटेंट लोड हो जाएगा तो आपको एक अलर्ट मिलेगा, उस अलर्ट के अंदर लिखा होगा हेलो जी कैसे हो सारे। अगेन चेक करते हैं क्या मुझे ऐसा अलर्ट मिल रहा है। अगर मैं रीलोड करूँ इसको, अलर्ट आ रहा है? कोई अलर्ट नहीं आ रहा, कुछ भी अलर्ट नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि मैंने अपने JavaScript फाइल को HTML फाइल के साथ लिंक नहीं किया। तो लिंकिंग वाला काम फिर दोबारा करना है। तो मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे जाके बोला कि यार मुझे ना script tag के द्वारा अपनी JavaScript को लिंक करना है, तो मैंने इसको लिंक कर दिया, मैंने यहाँ फाइल का नाम मेंशन कर दिया स्क्रिप्ट डॉट जे एस, बढ़िया। सो क्या अब मैं ये अलर्ट देख पाऊंगा? क्या अब ये हेलो जी कैसे हो सारे वाला अलर्ट देख पाऊंगा मैं यूआई पे? मैंने कहा चेक करो, क्या दिख रहा है? दिख रहा है भैया, हेलो जी कैसे हो सारे, ओके कर दिया, बढ़िया। रीलोड करो, हेलो जी कैसे हो सारे, ओके। रीलोड करो, हेलो जी कैसे हो सारे, ओके। तो तुमने अभी तक बहुत कुछ सीखा। तुमने सीखा कि यार कैसे तुम Title में चेंजेस कर सकते हो, कैसे तुम favicon ऐड कर सकते हो, कैसे तुम CSS फाइल लिंक कर सकते हो, कैसे तुम JavaScript फाइल लिंक कर सकते हो। अभी अगर तुम्हें CSS कोड समझ में नहीं आ रहा, अभी अगर तुम्हें JavaScript कोड समझ में नहीं आ रहा, टोटली नॉर्मल है। जैसे हम आगे बढ़ेंगे सीरीज के अंदर तुम्हें समझ में पूरा का पूरा आने लग जाएगा, ठीक है। तो इतना हमने सीखा, इतना हमने सीखा और फटाफट अब आगे चलते हैं और हम बात करते हैं SEO के बारे में, ठीक है। यहाँ से हमने अपने डिस्कशन को छोड़ा हुआ था, इसको फिर से कंटिन्यू करते हैं। तो हम बात कर रहे थे SEO के बारे में कि यार ये SEO किस बला का नाम है। इसको हम कहते हैं Search Engine Optimization, इसको हम कहते हैं Search Engine Optimization. वेब के ऊपर आपकी सारी की सारी लड़ाई जो है वो लड़ाई है अपनी वेबसाइट को ऊपर रैंक कराने की, कि भाई जब मैं codehelp लिखूँ तो मेरी codehelp की वेबसाइट सबसे ऊपर आनी चाहिए, ये ना और codehelp मैंने लिख दिया और कोई और एक्स वाई जी वेबसाइट ऊपर आ रही है और मेरी वेबसाइट नीचे आ रही है, ठीक है। सारी लड़ाई इतनी है कि मैं अपनी वेबसाइट को इतने अच्छे तरीके से Search Engine ऑप्टिमाइज करूं कि भाई जब भी उसको सर्च किया जाए वो टॉप पे आ रही हो, ठीक है। उसमें कुछ योगदान, मैं ये नहीं कहता कि सौ परसेंट योगदान, या ये नहीं कहता कि हमेशा ये करोगे तो हमेशा टॉप पे आ जाएगी, पर उसमें कुछ परसेंट ऑफ योगदान आपके meta tags दे रहे होंगे। यहाँ पे जो हम head head tag head tag use कर रहे हैं ना, इस हेड एलिमेंट के अंदर आपने बहुत सारे meta tags देखे अभी बॉयलर प्लेट कोड के अंदर, सब आपको मैं दिखाऊंगा। वो meta tag आपके Search Engine Optimization के अंदर, आपकी वेबसाइट के Search Engine Optimization के अंदर आपको सहायता कर रहे होंगे, ठीक है। चलो आपको कुछ एक बार एक ट्रेलर दिखा के लाते हैं। तो हमने कहा कि फटाफट से ऐसा करते हैं, आ, ये रही हमारे पास हमारी codehelp की वेबसाइट, ठीक है, the codehelp dot in, और मैंने यहाँ पर कर दिया व्यू पेज सोर्स। तो पेज सोर्स व्यू कर दिया। अभी तो ये ढंग से दिख नहीं रहा, ऐसे करता हूँ HTML formatter open कर लेता हूँ, ठीक है। तो हमने HTML formatter open कर लिया, यहाँ पे अपने कोड को पेस्ट कर दिया और फटाफट से फॉर्मेट करते हैं। तो ये मेरा कोड आ गया। क्या हम सभी ये ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि यहाँ पर बहुत सारे meta tags हैं? क्या हम सभी ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि यहाँ पर बहुत सारे meta tags हैं? मेटा के अंदर आपने Title मेंशन कर दिया, मेटा के अंदर आपने डिस्क्रिप्शन मेंशन कर दिया। आपको मैंने इसी सीरीज़ के अंदर दिखाया भी था ये डिस्क्रिप्शन क्या काम करता है। अगर आपने नहीं देखा तो आपका ध्यान सही से नहीं है, दोबारा से जाकर वीडियो देखो। मेटा के अंदर आपने कीवर्ड्स मेंशन कर दिया कि जब यार ऐसे कुछ कीवर्ड सर्च हो तो मेरी वेबसाइट को ज़्यादा रैंक करवाना। मेटा के अंदर ऑथर सेट कर दिया, कॉपीराइट सेट कर दिया, रोबोट सेट कर दिया कि भाई इंडेक्स करना मेरी वेबसाइट को, ठीक है। आपने और पचास चीज़ें यहाँ पर सेट कर रखी है। अगर हर चीज़ डिस्कस करने जाएंगे तो साल बीत जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फिर भी हमने बहुत कम meta tag का यूज़ किया, बहुत सारी वेबसाइट्स तुम्हें ऐसी मिलेंगी जहाँ पर meta tag का और ज़्यादा यूज़ किया गया है, ठीक है जी। तो वो बातें बाद में, अभी फटाफट चलते हैं हमारे बॉयलर प्लेट कोड पर जो खुद से जनरेट हुआ है। तो हमने यहाँ पे ऑब्जर्व किया कि जब भी मैं एमेट के द्वारा बॉयलर प्लेट कोड जनरेट करता हूँ तो मेरे को ये तीन लाइंस मिल जाती हैं। अब इन तीन लाइंस का मतलब नहीं पता हमें, इनका मतलब फाइंड आउट करना है। मैंने कहा सबसे पहले मैं क्या देख रहा हूँ कि meta tag का यूज़ करके करेक्टर सेट को U T F eight mark किया हुआ है, करेक्टर करेक्टर सेट को यू टी एफ एट की वैल्यू दी हुई है। तो मैंने कहा इसका क्या मतलब है? मैंने कहा डिफरेंट डिफरेंट करेक्टर एनकोडिंग्स होती है। आपने सुना होगा एस्काई फॉर्मेट के बारे में, जहाँ पे आपका कैपिटल ए जो होता है उसको 65 न्यूमेरिक वैल्यू से मैप किया होता है। सो करेक्टर एनकोडिंग यही चीज़ है जहाँ पर आपने करेक्टर्स को कुछ न्यूमेरिक वैल्यू से मैप किया होता है ताकि आप उनको डिजिटल फॉर्मेट में दिखा पाओ, डिजिटल फॉर्मेट में रेंडर कर पाओ, ठीक है। आपके हर एक करेक्टर की कुछ वैल्यू होगी और वो वैल्यू जानबूझ के दी गई है ताकि आप उसको डिजिटल फॉर्मेट में रेंडर कर पाओ। बात समझ में आती है? आपका एस्काई हो गया, यू टी एफ एट हो गया, यू टी एफ सिक्सटीन हो गया। तो यू टी एफ एट एक one of the popular character encoding है जो कि majority majority of website use कर रही होती है, ठीक है। तो हमने भी यहाँ पर बॉयलर प्लेट कोड ने क्या जनरेट कर दिया कि भाई जो भी तुम यहाँ पे HTML डॉक लिख रहे हो उसमें character encoding U T F eight use होगी। फायदा क्या होता है इसका, आप मल्टीलिंगुअल सपोर्ट ऐड कर सकते हैं। कोई एनकोडिंग ऐसी होगी जो ज़्यादा कैरेक्टर ना सपोर्ट करती हो, बहुत कम कैरेक्टर सपोर्ट करती हो। यू टी एफ एट एक ऐसी एनकोडिंग है जिसके अंदर बहुत सारे कैरेक्टर्स को सपोर्ट किया जाता है और यहाँ पे मल्टीलिंगुअल सपोर्ट आपको मिल जाएगा। आप अरबिक में लिखना चाहो वो मिल जाएगा, चाइनीज़ कैरेक्टर्स ऐड करना चाहो वो मिल जाएगा। तो ऐसे भिन्न भिन्न प्रकार के कैरेक्टर्स आप ऐड कर सकते हो इस एनकोडिंग के द्वारा। ये बात समझ में आती है। तो इसका इंटेंट बेसिकली ये है कि अगर मुझे मल्टीपल लैंग्वेज सपोर्ट चाहिए तो मैं इस meta tag के द्वारा, इस करेक्टर एनकोडिंग के सेटिंग के द्वारा वो एक्टिवेट कर सकता हूँ, ठीक है। एक बात समझ में आ गई। सेकंड बात समझते हैं। सेकंड जो हमें यहाँ पे लाइन लिखे, line number six, meta H T T P equivalent X A X U A compatible content I E edge. I E का मतलब यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर है। सो इसका मतलब क्या है लाइन का? इस कहानी, इस लाइन को समझने के लिए मुझे पुरानी कहानी जाननी पड़ेगी। पुरानी कहानी ऐसी कहती है कि आज से कुछ समय पहले, आज से कुछ समय पहले, बहुत हज़ारों साल पहले नहीं, आज से कुछ समय पहले जब आपका इंटरनेट थोड़ा नया नया था, वेब थोड़ा नया नया था, जब ये रेंडरिंग इंजन्स जो ब्राउज़र के अंडरलाइंग इंजन्स होते हैं वो नए नए थे, तो वहाँ पर क्या होता था कि आपके जो डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स होते थे ना, लेट्स से कि आपके इंटरनेट एक्सप्लोरर है उसके डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स थे रेंडरिंग इंजन्स के, ठीक है। तो कभी कभी ऐसा होता था कि एक वेबसाइट जो मेरे को मेरे रेंडरिंग इंजन के द्वारा कुछ एक्स टाइप की दिख रही है, वही सेम वेबसाइट किसी और को वाई टाइप की दिख रही है, राइट। सो एक सेम वेबसाइट अलग अलग तरीके से रेंडर हो रही है, स्टैंडर्ड नहीं है, यूनिफॉर्मिटी नहीं है, राइट। सो वो यूनिफॉर्मिटी एस्टैब्लिश करने के लिए यहाँ पर इस लाइन को हमने ऐड किया है, जो कि बेसिकली ये कहती है कि जब भी आप रेंडर कर रहे होगे एक वेब पेज को इंटरनेट एक्सप्लोरर के ऊपर, तो आप जो भी सबसे लेटेस्ट रेंडरिंग इंजन होगा उसको यूज़ कर रहे होगे, जो भी सबसे लेटेस्ट रेंडरिंग इंजन होगा उसको यूज़ कर रहे होगे। ये कहानी है छोटी सी प्यारी सी, ठीक है। पहले का इशू ये था कि भाई website different different rendering engines के होने के द्वारा डिफरेंट डिफरेंट तरीके से रेंडर हो रही थी, तो अब आपने यहाँ पे एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया, यूनिफॉर्मिटी मेंटेन कर दी कि भाई साहब अगर आप एक HTML डॉक को रेंडर कर रहे हैं अपने इंटरनेट इंटरनेट एक्सप्लोरर पे, तो भाई साहब आपका सबसे लेटेस्ट रेंडरिंग इंजन ही यूज़ होगा उसको रेंडर करने में। तो इस प्रकार से जो different different rendering of same website हो रही थी वो हट जाएगी, हर जगह सेम दिखेगा, यूनिफॉर्मिटी आ जाएगी, ठीक है। ये बात भी समझ में आई। अब बात करते हैं लाइन नंबर एट के बारे में। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, meta name, view port, content, device की विड्थ और इनिशियल स्केल 1.0, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं व्यू पोर्ट की। तो ब्राउजर में जो आपको विंडो दिख रही होती है जहाँ पे आपका कंटेंट डिस्प्ले हो रहा है वो आपका व्यू पोर्ट होता है, ठीक है। और यहाँ पर हम मेंशन कर रहे हैं उसके विड्थ के बारे में और उसके जूम लेवल के बारे में। इनिशियल स्केल 1.0 का मतलब है कि नॉर्मल जो डिफॉल्ट लेवल है जूम का वो रहेगा, ठीक है। जैसे आप कोई क्रोम का पेज ओपन करते हैं उसका डिफॉल्ट जूम लेवल क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, राइट। अगर आप कंट्रोल प्लस प्लस करेंगे जूम बढ़ जाएगा, जूम इन हो जाएगा, कंट्रोल माइनस माइनस करेंगे तो जूम आउट हो जाएगा, सब कुछ छोटा होता चला जाएगा, राइट। तो यहाँ पर हमने क्या सेट किया कि जो भी HTML डॉक्यूमेंट है इसका व्यू पोर्ट जो है उसकी विड्थ जो है, उस व्यू पोर्ट की विड्थ जो है डिपेंड करेगी डिवाइस की विड्थ पे, कि लेट्स से मैं अभी लैपटॉप पे चला रहा हूँ तो मेरी विड्थ जो है लैपटॉप की विड्थ ले लेगी, और लेट्स से मैं उसी वेबसाइट को मोबाइल डिवाइस पे ओपन कर रहा हूँ तो जो मेरी वेबसाइट की विड्थ है मोबाइल डिवाइस की विड्थ के हिसाब से सेट हो जाएगी, राइट। तो यहाँ से मैंने अपनी विड्थ को इनिशियलाइज कर लिया कि भाई विड्थ क्या लेनी है मुझे, वो डिपेंड करेगा मेरे डिवाइस की विड्थ के ऊपर। सेकेंडली मैंने यहाँ पे जूम लेवल को सेट कर दिया कि बाय डिफॉल्ट मेरे को अपने जूम लेवल को वन पॉइंट जीरो रखना है, यानी वो हंड्रेड परसेंट वाली जो गेम हमने आपको समझाई अभी कि लेट्स से मैं क्रोम पर अभी जाऊँ तो मैंने यहाँ पे कितना जूम कर रखा है, मैंने अभी आ गया ये हंड्रेड परसेंट, ये मेरा डिफॉल्ट जूम लेवल है, ठीक है। अगर आप कोई वेबसाइट ओपन करेंगे, आपने जूम आउट या जूम इन नहीं कर रखा तो आपको वेबसाइट ऐसी दिखेगी, पर अगर मैं कंट्रोल प्लस प्लस करूँ या जूम इन हो जाएगी, कंट्रोल माइनस माइनस करूँ तो ये छोटी हो जाएगी, राइट।
तो बाय डिफ़ॉल्ट हमने यहाँ पर सेट कर दिया कि भाई 1.0 यानी कि 100% जूम लेवल मुझे मेंटेन करना है, इनिशियल स्केल की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने करेक्टर करेक्टर एनकोडिंग की बात कर ली कि यूटीएफ एट एनकोडिंग का यूज़ करो। यहाँ पर मैंने इंटरनेट एक्सप्लोरर के रेंडरिंग इंजन की कंपैटिबिलिटी की बात कर ली कि जब भी तुम रेंडर करने जाओ तो सबसे लेटेस्ट रेंडरिंग इंजन का वर्जन यूज़ करना। और यहाँ पर मैंने व्यू पोर्ट के विड्थ की और जूम लेवल की बात कर ली कि भाई विड्थ तो डिवाइस के विड्थ के हिसाब से इनिशियलाइज कर लेना एंड जूम लेवल हमेशा 1.0 से स्टार्ट करना, ठीक है। यहाँ पर हमने Title के बारे में समझा कि Title कैसे ऐड कर सकते हैं, Title कैसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर हमने favicon कैसे ऐड कर सकते हैं इसके बारे में सीखा। यहाँ पे हमने CSS स्टाइल शीट कैसे लिंक करते हैं इसके बारे में सीखा। यहाँ पे हमने JavaScript का कोड कैसे लिंक करते हैं इसके बारे में सीखा, ठीक है। अभी इसके बारे में चिंता मत करना कि इस कोड का मतलब क्या है और इस कोड का मतलब क्या है, आगे जाके समझ में सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। और जब भी favicon ऐड करो, favicon की इमेज हमेशा मेक श्योर करना कि रूट डायरेक्टरी के अंडर हो, ये बात समझ में आती है। अब मैंने कहा ये सब तो ठीक है भैया, मैं खुद से कुछ Meta tags ऐड करना चाहता हूँ। मैंने कहा कर लो, तो आपने लिखा मेटा। अब आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ गए, कॉम्पैक्ट, डिस्क्रिप्शन, एज। तो मैंने कहा चलो मैं डिस्क्रिप्शन ऐड करना चाहता हूँ। तो मैंने बोला कि भाई this website this website aims to create India's best coders, ठीक है। तो हम इंडिया के सबसे बेहतरीन कोडर बनाना चाहते हैं। मैंने ये Meta tag के अंदर इंसर्ट कर दिया डिस्क्रिप्शन के अंदर। सो लेट्स से फटाफट मैं अपनी वेबसाइट पर जाऊं जो मैंने रेंडर करी है, तो कि यहाँ पे मुझे दिख रहा है कहीं पे लिखा हुआ, यहाँ तो दिख ही नहीं रहा मुझे, यहाँ तो दिख ही नहीं रहा। मैंने कहा तो कि आपको नहीं दिखेगा, Meta tag या जो भी आप Meta tag ऐड कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे दिखाने के लिए नहीं है, उसका एक उसका एक इंटेंट है कि वो SEO कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने के लिए है। तो यहाँ पे नहीं दिख रहा, बट अगर मैं यहाँ पे जाके पेज सोर्स करूँगा तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि देखो मेटा के अंदर ये डिस्क्रिप्शन आ गया, ठीक है। या फिर लेट से मैं तुम्हें इसका एक लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ। लेट से मैं गूगल पे गया, गूगल क्या बढ़िया गूगल लिखा मैंने, codehelp, ठीक है। तो codehelp तुम देख पा रहे हो यहाँ पे साफ साफ learn full stack web development, master course, master course on DP, master course on graph algorithm, complete Android development, ये सारा डेटा कहाँ से आ रहा होगा? मैंने कहा ये तो डिस्क्रिप्शन है। तो अगर फटाफट से मैं यहाँ पे जाऊँ और यहाँ पे जाके मैं कर दूँ जी, यहाँ पे जाके मैं कर दूँ जी व्यू पेज सोर्स, यहाँ मुझे इसका कोड मिल गया, इस कोड को ले जाके मैं फॉर्मेट कर दूँ एक बार इस प्रकार, और मैंने बोला फॉर्मेट कर दो, तो क्या मैं देख पा रहा हूँ मेटा नेम डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो मेटा नेम डिस्क्रिप्शन के अंदर आपने वही सेम चीज़ learn full stack web dev, master course, master course on DP, master course on graph, master course on Android, right. तो वो जो डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है वो सेम डिस्क्रिप्शन है जो हमने अभी देखा, जो जब हम गूगल पे सर्च करते हैं तो वहाँ पर लिखा होता है। तो हमने डिस्क्रिप्शन अपनी वेबसाइट का ऐड कर दिया। लेट्स से मैं कुछ कीवर्ड्स ऐड करना चाहता हूँ, लेट्स से मैं कुछ कीवर्ड्स ऐड करना चाहता हूँ कि मैंने बोला मेटा, और मैंने बोला कुछ कीवर्ड्स ऐड करने हैं मुझे कि जब भी ऐसे कुछ कीवर्ड्स सर्च हों तो मेरी वेबसाइट भी वहाँ पर रैंक करे। तो मैंने बोल दिया कि आ, ऐसा करो codehelp कीवर्ड ले लो, ऐसा करो ऑपरेटिंग सिस्टम कीवर्ड ले लो, ठीक है। तो ऐसे करके मैं कुछ कीवर्ड्स मेंशन कर सकता हूँ। अगर तुम यहाँ पर भी जाओगे तो मैं यहाँ पर भी देखेगा कि हमने क्या क्या कीवर्ड्स जो हैं, क्या क्या कीवर्ड्स हमने यूज़ किए हुए हैं, ठीक है। आई थिंक ये रहा, देखो ये keyword codehelp, codehelp love Babbar, codehelp GitHub, ऐसा करके हमने कीवर्ड्स यूज़ किए हुए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से तुम चाहो तो meta tags का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाऊँगा, ज़्यादा तुम्हें अभी नीड नहीं पड़ेगी इसकी अभी के लिए। तो अभी जितना समझाना चाहिए उतना तो मैंने समझा दिया है कि भाई meta tag क्या होते हैं, इन तीन लाइंस का मतलब क्या है, तुम खुद से meta tag कैसे ऐड कर सकते हो, Title कैसे चेंज कर सकते हो, css कैसे लिंक कर सकते हो, जेएस कैसे लिंक कर सकते हो, favicon कैसे ऐड कर सकते हो। तो ये छोटी मोटी चीज़ें तुम सीख चुके हो और तुम्हारी एक छोटा सा तुमने ये एक पीयूसी भी क्रिएट कर लिया है, जहाँ पे अलर्ट तुमने देखा, जहाँ सबमिट बटन तुमने देखा, जहाँ पे CSS स्टाइलिंग तुमने देखी, ठीक है। तो इस प्रकार आपकी आज की क्लास यहाँ पर समाप्त होती है। और एक खुशखबरी आप सभी के लिए, और खुशखबरी ये है कि दोस्त आपका HTML की सीरीज़ यहाँ पर ख़त्म होती है और हम नेक्स्ट क्लास से CSS स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैंने कहा कि आपकी HTML जो है वो कंप्लीट हो चुकी है और मैंने कहा कि भाई साहब नेक्स्ट हम क्या स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट हम CSS स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। तो जर्नी बहुत बड़ी है और मज़ा आएगा आप करते करते, ठीक है। मैं प्रेशर लेके इसको कंप्लीट करने के मूड में हूँ नहीं कि प्रेशर लेके मैं अपने सर पे वजन रख के उसको फटाफट कंप्लीट करूँ। मैं मूड में हूँ कि मज़े मज़े में पढ़ाऊँ, आप मज़े मज़े में पढ़ें, आपको पढ़ने में मज़ा आए, मुझे पढ़ाने में मज़ा आए। तो ये इंटेंट है दोस्त, पहले मैं क्लियर कर रहा हूँ और मज़ा बहुत आएगा, इस बात की गारंटी मेरी है, एफर्ट मैं मार रहा हूँ, इस बात की गारंटी मेरी है। और अगर आपको मज़ा आ रहा है तो कृपा करके कमेंट्स करने बिल्कुल मत शर्माए करें दोस्त। आपके जो भी रिव्यूज़ हैं, अच्छे बुरे, न्यूट्रल, बायस, अनबायस्ड, कमेंट्स में वो लिख दिया करें यार, मेरे लिए वो मोटिवेशन काम करते हैं, ठीक है। मैं आप में से किसी से पैसे नहीं बोल रहा हूँ कि मुझे पैसे सेंड कर दो, मेरे यूपीआई कर दो। मैं आपसे इतना कह रहा हूँ कि यार अगर अच्छी लग रही है, अगर अच्छी लग रही है तो एक व्यक्ति मेहनत कर रहा है रात को उठ उठ के, तो कमेंट करके चले जाओ बस यार, ठीक है। उससे मुझे बहुत फ़ायदा होगा, मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा मेरे रीच के टर्म से भी और मेरे साइकोलॉजिकल टर्म से भी, ठीक है। तो कमेंट करने मत शर्माया करो दोस्त, ठीक है। मैं टारगेट लेता हूँ, क्या हम 500 कमेंट्स कर पाएंगे इस वीडियो के अंदर? अगर हाँ तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तब भी करने पड़ेंगे। धन्यवाद एवरीवन, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट सेशन के अंदर। इस सेशन में इतना ही, बाय, गुड नाइट। अब CSS पढ़ेंगे, धन्यवाद।